हेलो दोस्तों आज हम बनाने जा रहे हैं दही चावल, चलिए बनाते हैं दही चावल इसके लिए हमें चाहिए 300 ग्रम दोणीवी चाव़ 7,700 दही, 3 करी पते, 2 हरी मीर्च, 600 थेल, नमक, तो चलिए बनाते हैं चावल को हमने अच्छी से धो लियten अब कोकर में चावल डालेंगे चावल के डालने के बाद इसमें डेर लीटर तक पानी डालेंगे पानी डालने गवाद इसमें नमक डालेंगे अब इसे गैस पे रख देंगे और चार सीटी आने तक इसे पकाएंगे दोस्तों ऐसे ही हम चार सीटी लगा लेंगे देखिए दोस्तों मेरा चार सीटी लग चुका है अब हम गैस पंद कर देंगे दस मिनट के लिए इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे दस मिनट हो चुका है अब हम चलिए हम देखते हैं खोल के इसमें दोस्तों दही हम पहले नहीं डाले क्योंकि हमारा दही फट जाएगा वह हम साड़ा दही को उसमें डाल देंगे और अच्छी तरह इसे मिला देंगे ताकि हमारा दही पूरे में मिल जाए अच्छे से दही के डालने के बाद इसे अच्छी तरह मिला देंगे दही के मिलाने के बाद उधर गैस पर हम एक कराही डालेंगे जिसमें डालेंगे सरसो तेल तेल के गर्म हो जाने पर इसमें डालेंगे सरसो डालने के बाद दो हरी मिर्च को हमने वैसे ही काट लिए हैं उसको डालेंगे दस से बाड़क कड़ी पते दोस्तों हमने कड़ी पते को डंठल से अलग करके तरक्या में करीपता डाल दिये हैं दस्तों हमारा तरका पक गया इसे ज्यादा नहीं पकाएंगे इसलिए हम गैस बंद करके इसको हम चला लेंगे यह देखिए दोस्तों मेरा तरका बनके तयार हैं दोस्तों अब हम एक मिट्टी का बर्तन लेंगे उसमें अपना दही चावल डालेंगे दीरे दीरे करके इस मिट्टी के बर्तन को दही चावल से पूरी तरह भड़ लेंगे यह देखिए दोस्तों हमारा मिट्टी का बर्तन लेंगे दही चावल से भड़ गया है इसमें हम उपर से दो चमच दही डाल दिये हैं अब इसमें तरका डाल देंगे दोस्तों इसमें तरका डालने से यह बहुत ही स्वादिष्ट हो जाएगा यह देखिए दोस्तों हमारा दही चावल बिलकुल बनके तयार है आप लोग से एक बार जरूर बनाके देखिए यह बहुत ही कम समान में बहुत ही स्वादिष्ट दही चावल बनता है दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कीजिए सबस्क्राइब कीजिए कॉमेंट कीजिए सेर कीजिए तंक यू